अस्सलाम वालेकुम and welcome to channel Dastarkhwan ki Dawat. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ chana Chatpata की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये मिनटों में बन के तैयार हो जाता है, लेकिन खाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगता है। चने में काफ़ी मात्रा में आयरन होता है जो हमारे सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। ये हीमोग्लोबिन को बढ़ाता है। इसे आप ramzan में इफ़्तार के वक्त बना सकते हैं या तो आप चाहें तो इसे breakfast में भी बना सकते हैं। घर पे रखे कुछ ही इंग्रेडिएंट से बहुत ही आसानी से ये प्रेशर कुकर में बन के तैयार हो जाता है, लेकिन खाने में फिर भी बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगता है। तो इस रेसिपी को जानने के लिए आप इस वीडियो के एंड तक बने रहिए। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि आपको मेरे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। chana Chatpata बनाने के लिए मैंने यहाँ पे पाव किलो चने लिए हैं, जिसे मैंने रात भर भिगा दिया था और ये अब अच्छी तरह से भीग गया है। और आप देख सकते हैं चने बहुत ही अच्छी तरह से फूल गए हैं भीगने के बाद। और जिस पानी में हमने इसे भिगाया था उसे मैंने फेंक दिया है और एक दो बार मैंने अच्छी तरह से इसे टैप वाटर के नीचे धो भी लिया है। यहाँ पर मैंने तीन मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, जिसे मैंने बारीक काट लिया है। इसमें से मैंने थोड़े से टमाटर एक टेबलस्पून के करीब अलग रख दिए हैं गार्निश के लिए। यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं, जिसे मैंने बारीक काट लिया है और इसमें से मैंने एक टेबलस्पून के करीब अलग रख लिया है, जिसे हम गार्निश में इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पर आधा कप मैंने बारीक कटा हुआ हरा धनिया लिया है, चार से पाँच हरी मिर्च लिया है जिसे मैंने बारीक काट लिया है। पाउडर मसालों में मैंने लिया है दो टीस्पून नमक, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून तीखा वाला लाल मिर्च पाउडर और एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इसमें तेल और पानी भी लगेगा, जिसे मैं आपको रेसिपी के साथ साथ में बताऊंगी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। अब यहाँ पर प्रेशर कुकर में मैंने आधा कप ऑयल लेके इसे अच्छी तरह से गर्म कर लिया है। ऑयल जब अच्छी तरह से गर्म हो गया है तो इसके अंदर हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ प्याज। फ्लेम को मैंने हाई कर दिया है। हाई फ्लेम पे इसे लगातार चलाते हुए सिर्फ एक से दो मिनट के लिए या प्याज को थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। प्याज को हाई फ्लेम पे पकते हुए एक से दो मिनट हो चुके हैं और ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया है। इसे बहुत ज़्यादा हमें नहीं पकाना है। तो अब इसके अंदर हम डाल देंगे सारे जो भीगे हुए चने हैं वो। अब इसे अच्छी तरह से चला लेंगे जिससे कि प्याज और जो चने हैं वो अच्छी तरह से मिल जाएं। अब इसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून तीखा वाला लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और दो टीस्पून नमक। मसाले डालने के बाद अब इसे हाई फ्लेम पे लगातार चलाते हुए पाँच मिनट के लिए भून लेंगे, जिससे कि जो मसालों का कच्चापन है वो चला जाए। मसालों को भूनते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं। तो अब इसके अंदर मैंने डाल दिया है बारीक कटी हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च को भी चने के साथ मिला लेंगे। और अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ तीन मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए टमाटर। टमाटर डाल के भी इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे और अब इसे चलाते हुए एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे। हमने जो इसमें डालना था प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, मसाले, वो सब कुछ डाल दिया है। अब इसमें और कुछ नहीं ऐड करना है, बस हमें इसमें पानी ऐड करना है।
टमाटर डालने के बाद मैंने इसे हाई फ्लेम पे दो मिनट के लिए भून लिया है। तो अब इसके अंदर हम ऐड करेंगे पानी। तो अब मैंने इसमें डाल दिया है एक गिलास पानी और आधा गिलास पानी। पाव किलो चने के लिए मैंने यहाँ पे डेढ़ गिलास पानी डाला है और पानी हमें उतना ही डालना है कि जितने चने डूब जाए, बहुत ज़्यादा एक्सेस पानी नहीं डालना है क्योंकि टमाटर भी काफ़ी सारा पानी रिलीज़ करेगा। पानी डालने के बाद हम प्रेशर कुकर का लिड लगा देंगे और अब इसे हाई फ्लेम पे पाँच से छः विसल देंगे। यहाँ पर मैं बड़ा प्रेशर कुकर इस्तेमाल कर रही हूँ, इसलिए चने जो है पाँच से छः विसल में हो जाएंगे। अगर आप छोटा प्रेशर कुकर इस्तेमाल कर रहे हैं तो थोड़े से ज़्यादा विसल लगेंगे और कितने विसल लगेंगे ये आपके प्रेशर कुकर के ऊपर डिपेंड करता है। और अगर प्रेशर कुकर ओपन करने के बाद आपको लगे कि चने अभी तक अच्छी तरह से नहीं पके हैं तो आप थोड़े से और विसल दे सकते हैं। तो प्रेशर कुकर में पाँच से छः विसल आ चुके हैं और अब मैंने प्रेशर कुकर को बंद कर दिया है। अब इसका सारा प्रेशर पहले रिलीज़ होने देंगे, उसके बाद मैं आपको इसे ओपन करके दिखाती हूँ। पाँच से छः सीटियों बाद जब इसका प्रेशर पूरी तरह से रिलीज़ हो चुका है तब अब मैं आपको इसे ओपन करके दिखाती हूँ। चने गल गए हैं और आप देख सकते हैं कि प्याज टमाटर भी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गया है और बहुत ही अच्छी तरह से पानी रिलीज़ कर दिया है। तो अब मैंने फ्लेम को हाई कर दिया है और अब इसे हाई फ्लेम पे चलाते हुए इसका जो पानी है वो अच्छी तरह से सूखने तक पकाएंगे। चनों को मैंने हाई फ्लेम पे चलाते हुए पाँच से सात मिनट के लिए पकाया है और आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, बिल्कुल भी गाढ़ी सी ग्रेवी जैसी फॉर्म हो गई है। बिल्कुल भी ड्राई नहीं किया है मैंने इसे, थोड़ी सी ग्रेवी जैसा रहने दिया है। इतनी सी ग्रेवी है जो कि चनों के ऊपर लिपटी हुई है। बस इस तरह से जब आपकी कंसिस्टेंसी हो जाए चनों की तब आपको गैस के फ्लेम को बंद कर देना है। और अब इसके ऊपर मैं ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और अब इसे मिला लेंगे। तो अब हमारा चना जो है बिल्कुल बनके तैयार है। तो अब मैं आपको इसे प्लेट करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए हमारा chana Chatpata बनके पूरी तरह से तैयार है और अब मैं आपको इसे प्लेट करके दिखाती हूँ। बहुत ही मज़ेदार ये चना लगता है। इस तरह की रेसिपी आपको यूट्यूब पे कहीं नहीं मिलेगी, ये मेरी ओरिजिनल रेसिपी है। इसे आप ramzan मुबारक में इफ़्तार के वक्त या आप इसे नाश्ते में बना के ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली रेसिपी है ये और बहुत ही हेल्दी रेसिपी भी है ये। तो चने को मैंने प्लेट में निकाल लिया है। अब इसके ऊपर से मैं थोड़े से कटे हुए प्याज डाल रही हूँ, बस गार्निश के तौर पे डाल रही हूँ। अगर आप चाहें तो इसे डालना स्किप भी कर सकते हैं और वैसे इसे डालने से थोड़ा सा इसका जो टेस्ट है वो और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। अब चनों के ऊपर मैं थोड़े से कटे हुए टमाटर भी डाल देती हूँ और अब इसके ऊपर मैं ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और अब इसे मैं कटे हुए नींबू से गार्निश कर रही हूँ। जब भी आपको इसे खाना हो तो नींबू को निचोड़ के और इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला के खाइए। बहुत ही मज़ेदार ये चना खाने में लगता है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। और इसे बनाना तो कितना आसान है और कितने कम इंग्रेडिएंट्स के साथ झटपट से ये रेसिपी बनके तैयार हो जाती है, वो तो आपने इस वीडियो में देख ही लिया है। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं ऐसी ही मज़ेदार और एक्साइटिंग रेसिपीज़ के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।